हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जंगल और जनकपुर का पार्ट थ्री डिस्कस करने वाले हैं। पार्ट टू में हमने पढ़ा था कि राम और लक्ष्मण राक्षसों को मार के भगाते हैं और विश्वामित्र अपना यज्ञ पूरा करते हैं। उसके बाद राम उनसे पूछते हैं कि हमारे लिए क्या आ गया है, तो विश्वामित्र कहते हैं कि हमको मिथिला चलना है, वहाँ चलकर हम राजा जनक के यहाँ पर शिव धनुष को देखेंगे। उसके बाद में वे गौतम ऋषि के आश्रम होते हुए मिथिला पहुँचते हैं। आज हम पार्ट थ्री में डिस्कस करेंगे कि आगे क्या होता है, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। राजा जनक ने महल से बाहर आकर विश्वामित्र का स्वागत किया, तभी उनकी दृष्टि राजकुमारों पर पड़ी। विदेह राज चकित रह गए। तो देखिए बच्चों, जनकपुर को विदेह भी कहा जाता है और मिथिला भी कहा जाता है। तो विदेह राज कौन, मतलब राजा जनक की बात की जा रही है। तो वो जैसे ही राजकुमारों को देखते हैं वो बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज रह जाते हैं। वे स्वयं को रोक नहीं पाए। महर्षि से पूछा, ये सुंदर राजकुमार कौन है? मैं इनके आकर्षण से खिंचता जा रहा हूँ। तो वो जैसे ही राजकुमारों को देखते हैं वो इतना ज़्यादा उनको अट्रैक्शन फील होता है और वो कहते हैं कि ये सुंदर राजकुमार कौन है? ये राम और लक्ष्मण है, महाराज दशरथ के पुत्र। मैं इन्हें अपने साथ लाया हूँ आपका अद्भुत धनुष दिखाने के लिए। तो विश्वामित्र कहते हैं कि राम और लक्ष्मण हैं, दशरथ के पुत्र हैं और इनको मैं आपके यहाँ पर शिव धनुष को दिखाने लाया हूँ। विदेहराज ने महर्षि, उनके शिष्यों और राजकुमारों के ठहरने की व्यवस्था की एक सुंदर उद्यान में। अगले दिन सभी आमंत्रित लोग, ऋषि मुनि और राजकुमार यज्ञशाला में उपस्थित हुए। तो यज्ञशाला में उनका पूरा फंक्शन हो रहा था। वहाँ महर्षि ने फिर धनुष का उल्लेख किया। महाराज जनक ने अपने अनुचरों, अनुचर का मतलब क्या होता है, जो राजा के सेवक होते हैं, जो दास होते हैं, उनको कहा जाता है अनुचर। तो जनक ने अनुचरों को आज्ञा दी शिव धनुष को यज्ञशाला में लाया जाए। शिव धनुष सचमुच विशाल था, लोहे की पेटी में रखा हुआ था। पेटी में पहिए लगे हुए थे, आठ पहिए। उसे उठाना लगभग असंभव था। पहियों के सहारे खिसकाकर उसे एक से दूसरी जगह ले जाया जाता था। अनुचर मुश्किल से उसे खींचते हुए यज्ञशाला में ले आए। धनुष देखते ही विदेहराज एक पल के लिए उदास हो गए। तो देखिए बच्चों, आपके सामने ये शिव धनुष है। ये वाकई में इतना ज़्यादा बड़ा था कि उसको उठाना तो इम्पॉसिबल है। इसको हिलाने के लिए भी एक ऐसी पेटी थी जिसके नीचे पहिए लगे हुए थे और पहियों के सहारे से इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता था। तो जैसे ही जनक शिव धनुष को देखते हैं वो एक पल के लिए उदास हो जाते हैं, सैड हो जाते हैं। उन्होंने कहा, मुनिवर, मैंने प्रतिज्ञा की है अपनी पुत्री सीता के विवाह के संबंध में, जो यह धनुष उठाकर उस पर प्रत्यंचा चढ़ा देगा उसी के साथ सीता का विवाह होगा। अनेक राजकुमारों ने प्रयास किए और लज्जित हुए। उठाना तो दूर, वे इसे हिला तक नहीं सके, प्रत्यंचा क्या चढ़ाते। तो देखिए, जनक ने प्रतिज्ञा की थी कि जो इस शिव धनुष के ऊपर प्रत्यंचा चढ़ाएगा, हमने वीडियो में डिस्कस कर चुका है, प्रत्यंचा का मतलब होता है जो धनुष की डोरी होती है उसे प्रत्यंचा कहा जाता है। तो जनक ने प्रतिज्ञा की थी कि जो शिव धनुष के ऊपर प्रत्यंचा चढ़ा पाएगा, मैं अपनी पुत्री सीता का विवाह उसी के साथ में करूंगा। लेकिन जो बाकी राजा वगैरह आए थे वहां पर, उन्होंने सबने ट्राई किया, लेकिन कोई उसको हिला तक नहीं पाया। प्रत्यंचा तो चढ़ाना बहुत दूर की बात है, सबकी बहुत ही ज़्यादा इंसल्ट हुई।
विधेयराज का संकेत समझकर महर्षि विश्वामित्र ने राम से कहा, उठो वत्स, यह धनुष देखो। अब जैसे उनको ये बात पता चली कि कोई भी राजा इसको नहीं उठा पा रहा है, तो फिर विश्वामित्र ने राम से कहा कि उठो, अब तुम देखो। राम ने सिर झुकाकर गुरु की आज्ञा स्वीकार की, आगे बढ़े, पेटी का ढक्कन खोल दिया। राम ने पहले धनुष देखा, फिर महर्षि को। गुरु का संकेत मिलने पर राम ने वह विशाल धनुष सहज उठा लिया। सहज का मतलब होता है बहुत ही आसानी से। यज्ञशाला में उपस्थित सभी लोग हतप्रभ थे, मतलब जो बाकी राजा उसको हिला तक नहीं पा रहे थे, उस धनुष को श्री राम ने बहुत ही आसानी से उठा लिया। तो जो यज्ञशाला में लोग उपस्थित थे वो एकदम शॉक्ड हो गए। इसकी प्रत्यंचा चढ़ा दूं मुनिवर? राम ने पूछा। तो फिर राम विश्वामित्र से कहते हैं कि क्या अब मैं इसकी प्रत्यंचा चढ़ा दूं? अवश्य, यदि ऐसा कर सकते हो। तो विश्वामित्र ने कहा कि बिल्कुल, अगर तुम कर सकते हो तो तुम्हें करना चाहिए। विदेहराज चकित थे, मतलब जो राजा जनक थे वो एकदम हैरान थे। राम ने आसानी से धनुष झुकाया, ऊपर से दबाकर प्रत्यंचा खींची, दबाव से धनुष बीच से टूट गया। तो देखिए, जो धनुष उठ नहीं रहा था, हिल नहीं रहा था, जिस धनुष को उठाने के लिए पहिए लगाने पड़ रहे थे, उस धनुष को जब राम प्रत्यंचा डाल रहे थे, जब डोरी डाल रहे थे, वो धनुष बीच में से टूट जाता है, उसके दो टुकड़े हो गए। बच्चों के खिलौने की तरह यज्ञशाला में सन्नाटा छा गया, सब चुप थे, एक दूसरे की ओर देख रहे थे। अब ये चीज़ देख के सबको हैरान रह गया, सबको एकदम सन्नाटा छा गया कि ऐसा कैसे कोई कर सकता है, इतने विशाल धनुष को इसने इतनी आसानी से तोड़ दिया, खिलौने की तरह तोड़ दिया। सभागार की चुप्पी महाराज जनक ने तोड़ी, उनकी खुशी का ठिकाना न था। उन्हें सीता के लिए योग्य वर मिल गया था, उनकी प्रतिज्ञा पूरी हुई। तो देखिए बच्चों, जैसे ही राम ने धनुष तोड़ दिया था, पूरे सभागार में सन्नाटा छा गया था, सब एक दूसरे की शक्ल देख रहे थे। लेकिन जो राजा जनक थे वो इतना ज़्यादा खुश हुए क्योंकि उनकी प्रतिज्ञा पूरी हो गई थी। उन्होंने कहा था कि जो भी इस धनुष के ऊपर प्रत्यंचा चढ़ा पाएगा, मैं अपनी बेटी का विवाह उन्हीं के साथ करूंगा। लेकिन श्री राम तो इतने ज़्यादा पावरफुल निकले कि उन्होंने तो धनुष को तोड़ तक दिया, तो उनकी प्रतिज्ञा अब पूरी हुई थी। जनक राज ने कहा, मुनिवर, आपकी अनुमति हो तो मैं महाराज दशरथ के पास संदेश भेजूं, बारात लेकर आने का निमंत्रण। यह शुभ संदेश उन्हें शीघ्र भेजना चाहिए। राजा जनक विश्वामित्र से अनुमति मांगते हैं। अनुमति का मतलब होता है परमिशन। तो वो कहते हैं अगर आपकी परमिशन हो तो हम राजा दशरथ को जल्दी से ये शुभ संदेश भेजें ताकि वो बारात लेकर आ सके। महर्षि की अनुमति से दूत अयोध्या भेजे गए, सबसे तेज चलने वाले रथों से। इस बीच जनकपुर में धूम मच गई, बारात के स्वागत की तैयारियां होने लगी, नगर की प्रसन्नता चरम पर थी। अब राजा जनक अपनी पुत्री का विवाह करेंगे तो सभी बहुत खुश थे और शादी की तैयारी स्टार्ट हो गई थी। महाराज जनक का संदेश मिलते ही अयोध्या में खुशी छा गई। आनन फानन में बारात तैयार हुई। आनन फानन का मतलब होता है जल्दी से। हाथी, घोड़े, रथ, सेना। तो उनकी बारात में क्या क्या था? हाथी थे, घोड़े थे, रथ थे और उनकी सेना थी। बारात को मिथिला पहुंचने में पाँच दिन लग गए। जनकपुरी जगमगा रही थी, मतलब कि हर जगह रोशनी रोशनी हो रखी थी। हर मार्ग पर तोरण द्वार, हर जगह फूलों की चादर, एक एक कोना सुवासित था, मतलब कि कोने कोने से बहुत ही खुशबू आ रही थी क्योंकि हर जगह फूलों की चादर, मतलब फूल ही फूल बिछा रखे थे। हर घर के प्रवेश द्वार पर वंदनवार, एक एक घर से मंगल गीत, हर कोई मंगल गीत गा रहा था, खुशियों के गीत गा रहा था। मुख्य मार्ग पर दर्शकों की अपार भीड़, खिड़कियों और छज्जों से झांकती महिलाएं, मतलब कि जो महिलाएं थी वो अपनी खिड़कियों से और अपनी जो बालकनी होती है, छज्जे होते हैं, वहाँ से झांक झांक के देख रही थी कि वो एक नज़र राम को देख ले, राम सीता की जोड़ी दिख जाए। मतलब सभी जनकपुरी में इतने एक्साइटेड थे राम और सीता की जोड़ी को देखने के लिए, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा खुश थे। विवाह से ठीक पहले विदेहराज ने महाराज दशरथ से कहा, विदेहराज कौन है, किनकी बात की जा रही है, राजा जनक की बात की जा रही है। तो वो राजा दशरथ से कहते हैं, राजन, राम ने मेरी प्रतिज्ञा पूरी कर बड़ी बेटी सीता को अपना लिया। मेरी इच्छा है कि छोटी पुत्री उर्मिला का विवाह लक्ष्मण से हो जाए। मेरे छोटे भाई कुशध्वज की भी दो पुत्रियां हैं, मांडवी और श्रुतकीर्ति, कृपया उन्हें भरत और शत्रुघ्न के लिए भी स्वीकार करें। राजा जनक महाराजा दशरथ से कहते हैं कि मेरी दो पुत्रियां हैं, सीता और उर्मिला। सीता का विवाह राम के साथ में फिक्स हो चुका है और उर्मिला का विवाह आप लक्ष्मण के साथ में करा दीजिए। मेरा जो छोटा भाई है कुशध्वज, उसकी दो बेटियां हैं, मांडवी और श्रुतकीर्ति, कृपा करके अपने दोनों पुत्र भरत और शत्रुघ्न के साथ में उनका विवाह करा दीजिए। तो राजा दशरथ ये प्रस्ताव को मान लेते हैं। विवाह के बाद बारात कुछ दिन जनकपुरी में रुकी। बाराती बहुओं को लेकर अयोध्या लौटे तो रानियों ने पुत्र वधुओं, पुत्र मतलब होता है उनके बेटे और वधुएं मतलब उनकी जो बहुएं थी उनको पुत्र वधु कहा जाता है, की आरती उतारी। स्त्रियों ने फूल बरसाए, शंख ध्वनि से गलियां गूंज उठी। यह आनंदोत्सव लगातार कई दिनों तक चलता रहा। तो इस तरह से जो राम है, लक्ष्मण है, भरत है, शत्रुघ्न है, उनका विवाह भी वहाँ पर हो जाता है। आज की वीडियो में हमने जंगल और जनकपुर चैप्टर को कंप्लीट किया। I hope ये चैप्टर आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thanks for watching.